हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल tricky number one पर। तो भाई आज के इस वीडियो में हम आपको आंगनबाड़ी भर्ती से संबंधित इंफॉर्मेशन देने वाले हैं और आपको 2021 में जो भर्ती आई है तिरपन हज़ार पदों पर, उसके जितने भी प्रोसेस हैं, जो भी अपडेट है, सभी आपको बताने वाले हैं। तो तिरपन हज़ार पदों पर अतिशीघ्र प्रक्रिया शुरू होने वाली है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन आप सभी को प्रोवाइड की थी कि अगर आप इन सभी जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जो भी सरकारी अपडेट है, उन सभी के लिए इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो वीडियो के साथ बने रहें। जैसा कि सरकार ने अपना शासनादेश जारी कर दिया है और मीडिया को भी यह बता दिया है कि तिरपन हजार आंगनबाड़ी भर्ती जो होनी है, जो पदों पर भरना है, वो प्रक्रिया शीघ्र ही शुरू हो रही है, जिसके लिए आप सभी को ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। अब यहाँ पर आपको बता दें कि फॉर्म दो से तीन दिन में अप्लाई होने की जो प्रक्रिया है शुरू हो जाएगी और आपको मई माह में ट्रेनिंग की जो प्रोसेस है वो भी शुरू हो जाएगी, उसकी अपडेट आपको मिलती रहेंगी। जैसा कि हमने थंबनेल पर जो इन्फॉर्मेशन है लगा रखी है कि यूपी आंगनबाड़ी भर्ती 2021 तिरपन हजार पदों पर भर्ती, आदेश देखें मई माह में होगी आपकी ट्रेनिंग। और आपकी सबसे बड़ी जो अपडेट है आंगनबाड़ी को लेकर कि अब प्राइमरी के क्लासेज में, यानी कि जो प्री क्लासेज होती हैं, एक दो की कक्षाएं होती हैं, उसमें आंगनबाड़ी की बहनें पढ़ाई करेंगी, यानी कि उन बच्चों को पढ़ाएंगी। तो आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि कैसे फॉर्म आपको फिल करना है, किस वेबसाइट पर आप जाकर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और आपको बता दें जो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है, इसके अलावा आपका वेतन कितना मिलेगा, किसके नाम पर आपकी जो है आय प्रमाण पत्र बनेगी, यानी कि जो आपका डॉक्यूमेंट होगा, शादीशुदा होना अनिवार्य है या फिर अनमैरिड्स की महिलाएं फॉर्म को भर सकती हैं। और आपको बता दें अगर आप शादी हैं, मतलब आपकी शादी हो चुकी है, आप मैरिड्स हैं, तो क्या आपने आधार में संशोधन कराया है या फिर नहीं कराया है। तो इन सब बातों को लेकर, यानी कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा, मेरिट्स कैसे बनेगी, आपको जैसे कि पता ही होगा कि आपकी भर्ती जो होनी है मेरिट्स के आधार पर होने वाली है। तो मैं आपको इस वीडियो में मेरिट्स के बारे में बताऊंगा, साथ में ये बताऊंगा कि किस वेबसाइट से, किस साइट पर जाकर आप फॉर्म को भर सकते हैं। और आपको बता दें, एक छोटी सी जो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे जितनी भी इंफॉर्मेशन बताने से पहले रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग वीडियो पूरा वॉच करें, क्योंकि अगर आप वीडियो पूरा देखेंगे तो जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने जितनी बातों पर बात की है सभी आपको बताने वाला हूं। आप लोग करते ये हैं कि वीडियो बीच में ही कमेंट्स करते हैं और वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, जिसकी वजह से आपके इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है छूट जाते हैं। तो भाई अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि फ्यूचर की जो अपडेट है जो आपके लिए ज़रूरी होती है मिलती रहे। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं कि कैसे क्या अपडेट है, तो वीडियो को शुरू करते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never.
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि तीन दिन में शुरू होगी आंगनबाड़ी के रिक्त पदों पर भर्ती। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं डायरेक्टली आपके सामने जो इंफॉर्मेशन निकल कर आई है आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आपको बता दें, निदेशक आईसीडीएस के जो निदेशक हैं सभी जिला अधिकारियों को निर्देश दे दिए हैं विज्ञापन जारी करने के लिए और आदेश दिए हैं भैया मात्र तीन दिनों में। और ये जब से मिशन रोजगार के अंतर्गत आ चुकी है प्रक्रिया, तो ये प्रक्रिया आपकी जल्द ही पूरी होगी। और आपको बता दें कि अब यहाँ पर तीन दिन दे रहा है, अब आपकी तीन दिन में होगी या नहीं होगी इसकी अपडेट तो कंफर्म नहीं बताई जा सकती, लेकिन ये सौ परसेंट है कि आपकी भर्ती प्रक्रिया होनी तय है। अब यहाँ पर बात आती है कि आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है, यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। रोजगार यानी कि मिशन रोजगार जिला स्तर पर फीड होगा आरक्षण सहित रिक्तियों का ब्यौरा। तो किस प्रकार आरक्षण मिलेगा, कैसे आपकी होगी तैनाती, सभी कैटेगरी वाइज जो भी इंफॉर्मेशन होगी उसके हिसाब से काम चल रहा है। इसके बाद आपको वेबसाइट पर लिंक मिल जाएगा और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट क्या है ये आपको अगर नहीं पता है तो मैं चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर मैं बता भी दे रहा हूँ और मैं यहाँ पर दिखा भी दे रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है, मैं हाईलाइट्स कर दे रहा हूँ, बाल विकास S U P dot G O V dot in पर, यानी कि बाल विकास S U P dot G O P dot in करेंगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी और इस पे आपकी अप्लाई होगी। ये तो हो गई बात अप्लाई की और यहाँ पर आपके सामने जो नोटिफिकेशन आया है उसकी बात। अब हम आपसे डॉक्यूमेंट की बात करेंगे, किस प्रकार से आपका जो है एजुकेशन डॉक्यूमेंट होगा, कैसे आपकी मेरिट्स बनेगी, किसके नाम पे आपको अपना डॉक्यूमेंट्स बनाना है, इन सभी के बारे में आपसे हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और इसके बाद आपको दिखाते हैं जो आपकी प्रक्रिया है, कैसे क्या-क्या फील करना है और लास्ट में फाइनली आपको हम बता देंगे कि आपका विज्ञापन की डेट कब से शुरू हो रही है। तो चलिए बताते हैं।
तो यहाँ पर आपके सामने नोटिफिकेशन आ चुका है और मैं यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करूँगा जो निदेशक हैं बाल विकास पुष्टाहार के लखनऊ से जो अपडेट है उस चीज़ को दिखाने की मैं कोशिश करूंगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं शैक्षणिक योग्यता जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ती व मिनी केंद्र की कार्यकर्ती हैं उनकी शैक्षिक योग्यता न्यूनतम यानी कि कम से कम पाँच उत्तीर्ण होना आवश्यक है। आयु सीमा, आयु सीमा के बारे में आप यहाँ पर जान लीजिए कि आपकी कितनी होगी, इक्कीस से पैंतालीस वर्ष। चलिए अब आगे की अपडेट देखते हैं। चयन की प्रक्रिया क्या है ये आपको पता है, अभी हम आपको मेरिट्स के बारे में भी बता देंगे। अब यहाँ पर सबसे पॉइंट्स वाली बात आती है कि आपकी आय प्रमाण पत्र की रेंज कितनी होगी। तो आपकी जो आय प्रमाण पत्र की रेंज होगी छियालीस हज़ार अस्सी रुपये, छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये, ये इतनी होनी चाहिए, ठीक है, इससे ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। और आपको बता दें अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स आती है, कोई भी समस्या आती है, कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो ऑलरेडी जो मैंने व्हाट्सअप नंबर दे रखा है यानी कि बयासी इकसठ नौ सौ चौवालीस आठ सौ छब्बीस पर आप व्हाट्सअप के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है आवेदन पत्रों की प्राप्ति कहाँ से करेंगे वो चीज़ आपको इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। साथ में आपको यहाँ पर मैं दिखाने वाला हूँ जो आपका कोरम है वो कोरम कितने दिन में पूरा होगा, आपका होगा पैंतालीस दिन में। अब यहाँ पर बात आती है सातवें नंबर में, आप देखिए मेरिट्स की बात जो सबसे इंपॉर्टेंट्स है, और इसके बाद हम आपके डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे कि क्या-क्या आपके लगेंगे। अब यहाँ पर बात आती है मेरिट्स, आपको यहाँ पर दिख रहा है कि प्रतिशत जो होगा वो आपका टोटल, जैसे आपने हाई स्कूल में साठ परसेंट प्राप्त किया तो साठ परसेंट में दस से भाग दिया जाएगा तो आपका आएगा छः, तो यानी कि हाई स्कूल का गुणांक आपका छः हो जाएगा। इंटर का आपका कितना होगा, ऐसे इंटर में भी दस से भाग दिया जाएगा आपके परसेंट में, तो जो आपका बनेगा वही आपकी मेरिट्स बनेगी। जैसे मान लो आपने हाई स्कूल, इंटर और बीए में साठ साठ परसेंट अंक हासिल किए, अब आपके तीनों मिला के एक सौ अस्सी परसेंट हो गए। अब आपको एक सौ अस्सी में आपको कितने से भाग देने होंगे, तीस से भाग देंगे। अब तीस से भाग देंगे तो आपका बनेगा गुणांक तीन छः अट्ठारह, यानी कि आपका कितना आएगा, तीन आएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार आप जो है अगर तीनों को जोड़ के एक में भाग देते हैं तो दस से भाग देंगे आपका तीस आएगा, और अगर आप तीनों जोड़ के तीस से भाग देंगे तो तीन आएगा, लेकिन आपको दस से ही भाग देना है, और जब आप दस से भाग देंगे तो आपका गुणांक बनेगा तीस। एक ये एग्जाम्पल था, इसी के हिसाब से आपका मेरिट्स बनेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा गया है कि पैंतालीस है तो पैंतालीस भागे दस किया गया है और आपका आया है चार दशमलव पाँच। इंटर में आपका उनसठ था, उनसठ में दस से भाग किया गया, आपका आया है पाँच दशमलव नौ। तो अगर कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती है तो आप व्हाट्सएप पर भी संपर्क कर सकते हैं।
यहाँ पर आरक्षण भी आपको मिलेंगी। आप अगर एस सी, ओ बी सी जिस प्रकार से हैं आपको आरक्षण भी मिल जाएगा। और नियुक्ति की बात जो है वो आपको डायरेक्टली जो जिला अधिकारी हैं वो आपको निर्देशित करेंगे और आपकी जो प्रक्रिया होगी उसके हिसाब से काम करेंगे। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं क्या-क्या लगेंगे। तो डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे Aadhaar card, high school, intermediate, graduate की मार्कशीट और आपके जो होंगे सिग्नेचर लगेंगे, साथ में आपके आय जात निवास। इसके अलावा आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगना है, एक फोटो लग जाएगा। इसके अलावा और जो चढ़ा बढ़ा के सब वीडियो बना देते हैं, इतने डॉक्यूमेंट्स करो क्लियर, ये करो वो करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपली आपके एक बार पुनः फिर से सुन लीजिए, Aadhaar card, high school, intermediate, graduate और आपका सिग्नेचर, आय जात निवास और साथ में आपका आधार कार्ड, बस इतना ही डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे। अब यहाँ पर बात आती है जात प्रमाण पत्र की। तो जनरल भाई जो हैं, जो जनरल के कैटेगरी हैं, जो ब्राह्मण, क्षत्रिय और भी लोग हैं, तो इनकी जात प्रमाण पत्र नहीं लगती, तो इनका यानी कि एक डॉक्यूमेंट्स कम हो जाएगा। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। और भी इंफॉर्मेशन जो आपकी पेमेंट संबंधी है, तो पेमेंट्स की अपडेट अभी इसकी क्लियर अपडेट नहीं हुई है। जो भी अपडेट होगी ऑलरेडी मैंने बताया था नौ से दस हज़ार, पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार यही है। लेकिन आपको बता दें वो वेतन आपका बढ़ भी सकता है, क्योंकि वेतन इस समय जो भी लागू हो रहा है आपको बढ़ा के मिल रहा है। और वेबसाइट की बात हमने ऑलरेडी आपसे वीडियो के स्टार्टिंग में ही कर ली है। तो भाई इन्फॉर्मेशन अगर आपको महत्वपूर्ण लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। साथ में सबसे महत्वपूर्ण बात आपसे यह बता दें कि आप जो है डॉक्यूमेंट एक ही पक्ष का लगाएं, यानी कि सबसे जो पॉइंट्स वाली बात है, अगर आप अपने मायके में हैं तो मायको मायके का डॉक्यूमेंट्स लगाएं, और अगर अपने ससुराल में हैं तो ससुराल का डॉक्यूमेंट्स लगाएं। वैसे अगर आपकी जो है आधार कार्ड चेंज नहीं हुई है, यानी कि उसका एड्रेस और आपकी शादी हो चुकी है, तो आप अपने मायके का ही एविडेंस से फॉर्म भरें, और नहीं तो उससे बेटर ये है कि आप अपने आधार कार्ड को चेंज करा लें, जो कि एक हफ्ते में हो जाता है। और अभी विज्ञप्ति काफ़ी दिनों तक चलेगी, यानी कि प्रक्रिया जो भी होगी आप करा सकते हैं। तो सबसे बेटर यही होगा कि आप अपना आधार कार्ड चेंज करवा लें, और आप अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आप अपने ससुराल से फॉर्म भर सकती हैं। और इसमें ऐसी कोई बात नहीं है कि आप जो है अनमैरिड हैं, मैरिड हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। कोई भी फॉर्म भर सकता है, बस उसकी एज 21 प्लस होनी चाहिए, 21 से कम नहीं होनी चाहिए। आई होप, उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको समझ में आई होगी, जो मेरे द्वारा इन्फॉर्मेशन दी गई होगी। अगर कुछ आपको गलत लगता है या फिर आप कुछ और जानते हैं तो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, साझा कर सकते हैं वीडियो पे कमेंट करके हमारे व्हाट्सएप नंबर के जरिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में और भी इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।